मैंने पहले भी कहा है और आज फिर कहती हूँ राहुल गांधी होना आसान नहीं एक 14 साल का बच्चा जब घर आता है और अपनी दादी को 35 गोलियों से छलनी लहु लुहान देखता है तो उस अबोध मन पे क्या वीती होगी साथ साल बाद विदेश में पढ़ते वक्त फोन पे पता चलता है पिता शहीद हो गए और जो उनकी अंत्योष्टी के लिए वो लोटते हैं तो उनके बिखरे शरीर के टुक्डों को जोडते हैं उसके बावजूद भी उनके मन में कोई गुसा नहीं है कोई नफरत नहीं है क हर वक्त प्यार की बात करते हैं क्योंकि राहुल गांदी होना आसान नहीं है राहुल गांदी की रवों में शहीदों का खून है और इसलिए वो इस देश के लिए सतत लड़ते रहे हैं और आगे भी लड़ते रहेंगे वो लड़ते हैं इस देश के गरीबों के लिए महिल तरके नाब देते हैं, क्या बेपना महबत मिली उनको कश्मीर और कन्या कुमारी की यात्रा करते वक्त, जिस तरह से लोगों ने उनको गले लगाया, पिता तुल बुजर्गों ने, माउने, बेहनों ने, युवाउने, बच्चों ने, ऐसा लगा कोई अपना बिछडा मिल र लेकिन एक बात सच है, कि कितना भी शड्यंत रचले, सदस्ता रद्ध हो जाए, सरकारी बंगला छिन जाए, ये अद्भुत है, कि आज ये देश उठ खड़ा हुआ है, गरीब, बच्चे, महिलाए, बुजर्ग, अमीर, मध्यमवर्ग, आज उठ खड़ा हुआ है, और हर आपकी पूंजी है, ये आपकी धरोहर है, मैं सिर्फ एक बात कहना चाती हूँ, मोधी जी आपसे, परिंदे का घोसला तो जार सकते हैं, उसका होसला कैसे चीनिएगा, इस देश में आप उनका पद हटा सकते हैं, उनकी प्रतिष्ठा पर प्रहार नहीं कर सकते, इस देश म मेरा घर आपका घर है